बिहार में कोरोना के इलाज और टेस्टिंग को लेकर आज भी सवाल खड़े हो रहे हैं। अब आम जनता जो है वो वीडियो वायरल कर रही है और सरकार के नाकामियों को दिखाने की कोशिश कर रही है। फिलहाल हमारे साथ इस पर ही बातचीत करने के लिए सवर्ण सेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष भागवत शर्मा है। भागवत जी, सबसे पहले ये बताइए किस तरह की स्थिति देखने को मिल रही है आपको?
देखिए, बिहार की जो वास्तविक स्थिति है, जो रियलिटी है, बहुत ही बुरा है। इस 12 से 13 करोड़ की आबादी में रोजाना 30 से पैंतीस हजार भी जांच नहीं हो रहा है, क्या स्थिति में सुधार कैसे होगी? नीतीश कुमार जी, आप गार्जियन हैं बिहार के, हमारे अभिभावक हैं, आपसे शिकायतें हमारी होंगी, क्यों नहीं है? क्यों नहीं रोजाना 35 से 40 हजार जांच हो रहा है बिहार में? अगर हर जिला में 1000 भी जांच अगर रोज नहीं होता है तो सोचिए स्थिति दिन पर दिन बद से बदतर होती जा रही है। पटना की स्थिति देखिए, एनएमसीएच की बहुत बुरा है। यहाँ पे चार सौ सैंतालीस बेड का यह हॉस्पिटल है और यहाँ पे मात्र एक सौ छियासठ बेड पे ही ऑक्सीजन की व्यवस्था उपलब्ध है। कैसे स्थिति में सुधार होगी? एनएमसीएच पीएमसीएच की देख लीजिए। अब यहाँ पटना एम्स की जो स्थिति है वहाँ पे सिर्फ वीआईपी लोग ही भर्ती हो पा रहे हैं, आम आदमी कहाँ जाएगा सर? सरकार ने जो तीस हॉस्पिटल को अधिग्रहण किया है एपिडेमिक एक्ट के तहत, जिसके जो main chief justice Deepak Prasad ji हैं, उनके अध्यक्षता में जब अधिग्रहण की गई है, तो मेरा सवाल है कि आपने जो ये मगध मेडिका को आपने अधिग्रहण किया है, तारा नर्सिंग होम, तारा नर्सिंग को आपने अधिग्रहण किया है, आपने इसे पारस को अपने अंदर में लिया है, आपने हार्ट हॉस्पिटल को लिया है, आपने अनूप नारायण मेमोरियल हॉस्पिटल को लिया है, जहां पे 10 से 20 बेड भी नहीं है। कहां पे कोरोना का मरीज रहेगा सर? सबसे बड़ा समस्या यह है धीरज बाबू, मैं बता रहा हूं कि मगध मेडिका में जहां पे हार्ट का पेशेंट जो रहता है, वहां पे वो हार्ट का पेशेंट कहाँ जाएगा? जब वहां के चिकित्सकों से हमने बात करी तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ हार्ट के मरीज हैं और हमारे पास ना ब्लड बैंक की व्यवस्था है, ना सिटी स्कैन की व्यवस्था है, हम कोरोना मरीज की इलाज कैसे करेंगे? ठीक है, अगर हम कहीं से व्यवस्था करते भी हैं तो क्या मेरा सवाल है सरकार से कि जो आम आदमी है, अगर एक कोरोना के उपचार के लिए 3 से 4 लाख रुपए का खर्चा होगा, आम आदमी कहाँ से बंद करेगा? कहाँ से बंद करेगा? आपने इतने बड़े वेदांता हॉस्पिटल जहां पे 600 से 700 बेड की सुविधा उपलब्ध है, आपने उसे अधिग्रहण क्यों नहीं किया? क्यों नहीं किया? मेरा सवाल है और मैं अपने लोगों को बताना चाहता हूं। वेदांता इसको आपने इसलिए अधिग्रहण नहीं किया क्योंकि वो त्रिहान जी का है, वेदांता ग्रुप का है। 600 बेड की जो सुविधा जहां पे एकदम से उपलब्ध है, इतनी बड़े हॉस्पिटल बन के तैयार है, उसे अधिग्रहण सरकार ने क्यों नहीं किया? कब करेगी? आप अधिग्रहण कर रहे हैं जिसमें 20 बेड है, तो कोरोना मरीजों के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं।
सरकार ऐसा कर क्यों रही है?
सबसे बड़ा समस्या तो यही है। आप देखिए, सरकार इसमें वर्चुअल रैली में व्यस्त है। कितनी शर्म की बात है सर, जनता त्राहिमाम कर रही है। हमारे गार्जियन हैं नीतीश कुमार जी, हमारे गार्जियन हैं मंगल पांडे जी।
आप बताइए सरकार के किसी भी, चाहे वो मंत्री हो, विधायक हो, एमएलसी हो, सांसद हो, किसी के भी किसी सदस्य का एनएमसीएच में उपचार हो जाए क्या? आप तो चले जाएंगे किसी वीआईपी हॉस्पिटल में, लेकिन आम आदमी कहाँ जाएगा? जिले में जितने भी सदर अस्पताल हैं, चाहे जहानाबाद हो, गया हो, अरवल हो, औरंगाबाद हो, नवादा हो, पटना हो, लखीसराय हो, ये भागलपुर हो, भागल की देख लीजिए जवाहरलाल नेहरू जो हॉस्पिटल है, वहाँ की स्थिति इतनी बदतर है। वहाँ के जब हम हमने लोगों से बात की तो उन्होंने बताया कि यहाँ किट की व्यवस्था नहीं है, यहाँ पे लोग देखने वाले नहीं है, पैरवी करना पड़ रहा है। इतनी बड़ी आबादी में सर अगर आप इस तरह से काम करेंगे तो आप कैसे मुख्यमंत्री की ख्वाहिश देखते हैं? हम आम आदमी, हम यह जानना चाहते हैं मुख्यमंत्री जी कैसे बिहार चलेगा।
भागवत जी,
आप ही इस तरह से करेंगे। एक उम्मीद की किरण से लोगों ने आपको बिहार का मुख्यमंत्री बनाया था और आपने मजाक बना के छोड़ दिया है। सर ग्यारह हजार करोड़ एक साल का बजट है हमारा बिहार का स्वास्थ्य का, एक साल का ग्यारह हजार करोड़, और इन्होंने नौटंकी बना के छोड़ा। कहाँ जाता है वो पैसा?
भागवत एक और सवाल है, टेस्टिंग की बात आपने कही, टेस्टिंग उतनी संख्या में होनी चाहिए जितनी संख्या में नहीं हो रही है, लेकिन टेस्टिंग पे भी सवाल खड़े हो रहे हैं। जिस तरह से ऐसे ऐसे भी वीडियो आ रहे हैं जहां पे पेशेंट का नंबर लिया जा रहा है, उसके बाद टेस्टिंग के बिना भी उसका निगेटिव और पॉजिटिव रिपोर्ट आ रहे हैं।
कितना मूर्ख वाली बात है, क्या सिस्टम है, मुझे तो समझ ही में ही ना आता। आम युवाओं का हमारा सवाल है कि जो व्यक्ति जिसने जांच नहीं भी कराई है उसका आप पॉजिटिव दे दे रहे हैं, नौटंकी बना के छोड़ दिया इन लोगों ने। कैसे बिहार चलेगा सर? सबसे बड़ी बात, मैं सरकार को यह अपना सुझाव देना चाहूंगा कि पटना में जितने भी जो प्राइवेट स्कूल हैं, कॉलेज हैं, उन सभी को आप अधिग्रहण कीजिए और उन सभी भी कोविड नाइन्टीन के लिए वो सेंटर बनाइए उसे आइसोलेशन के लिए। अगर नहीं बनाएंगे तो लोग कहाँ रहेंगे? जितने भी जिला में जो भी प्राइवेट स्कूल हैं, सरकारी स्कूल हैं, कॉलेज हैं, उन सभी को अधिग्रहण कीजिए और उन सभी में कोविड नाइन्टीन के लिए बनाइए उसको। और डेली कम से कम जिला में एक हजार की जांच होनी चाहिए, तब स्थिति में सुधार आएगी। नहीं तो कैसे सुधार होगी सर? कैसे सुधार होगी? कैसे नीतीश जी करेंगे? ये जानना चाहते हैं हम लोग।
कमियां कहाँ पे हैं आपके हिसाब से, कहाँ पे कमियां? क्या व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर जो अधिकारी हैं उनमें कमियां या सरकार चुप बैठी हुई है?
सरकार में कमियां हैं। अगर कोई अधिकारी अगर इसकी मांग करता है, आप देखिए ना, एनएमसीएच के अधीक्षक की बात कर रहे हैं, निर्मल कुमार सिन्हा जी थे, उन्होंने सरकार से जब आ, केंद्रीय टीम के लव अग्रवाल जी जब आए, जब जांच पड़ताल करने लगे क्या कमियां हैं, क्या सुधार करनी चाहिए, तो उन्होंने बताया कि सर हमारे पास इतनी इतनी सुविधाएं हैं, हम ये करेंगे तो ऐसे बेहतर उपचार हो सकता है। उन्हें आपने अधीक्षक के पद से हटा दिया। आपने यहाँ के जो स्वास्थ्य के विभाग के जो प्रधान सचिव थे संजय संजय कुमार जी, उन्होंने जो बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे थे, समय समय पे ट्वीट कर रहे थे, प्रेस के माध्यम से जानकारी दे रहे थे कि क्या कोरोना की क्या स्थिति है, आपने उन्हें हटा, हटा दिया, किसी और को आपने बिठा दिया। आप चाहते क्या है? कोई आपकी जो व्यवस्था पे अगर सरकार से मांग करे, केंद्रीय टीम को अगर अवगत कराई इन समस्याओं से, तो आप उसे हटा देते हैं।
आम युवाओं को समझना होगा, ग्यारह हजार करोड़ जो हमारा एक साल का बजट है, आप उसे कहाँ खर्च कर रहे हैं? सदर अस्पताल में अधेड़ महिला की तरफ तरफ के मौत हो जा रही है। और देखिए ना, पटना की जो एनएमसीएच की स्थिति है, कितनी सारी वीडियो वायरल हो रही, कोई रो रहा है, तड़प रहा है, मर रहा है, अपनी अपनी गाड़ियां से लोग आ रहा है,
लाशों के बीच भी इलाज हो रहा है, इस तरह के वीडियो वायरल हो रहे हैं।
कई वीडियो वायरल हो रहे हैं। नीतीश जी कुमार जी को हमने भी वोट किया, हमने भी उनके लिए वोट मांगा है, लेकिन हमें बहुत दुख हो रहा है इस चीज़ का कि आप इस समय हमारे साथ खड़े नहीं हैं। बिहार से केंद्रीय को, केंद्रीय टीम जो अभी केंद्र सरकार है, उसे बिहार से उनचालीस सांसद एनडीए गठबंधन देने का काम किया है। हम सभी ने एनडीए को वोट किया है, लेकिन आज अगर इस तरह की बातें अगर होंगी, अगर केंद्रीय टीम हमारे साथ, केंद्र सरकार हमारे साथ खड़े नहीं होगी, बिहार सरकार आम आवाम के साथ खड़े नहीं होगी, तो बिहार की स्थिति में सुधार कैसे होगी सर?
सभी ने हाथ खड़ा कर दिया, आपको ऐसा लगता है?
सभी ने हाथ खड़ा कर दिया है। मैं अपने लोगों से, मैं बिहार की तमाम जनता से, माँ बहनों से निवेदन करूंगा कि आप हल्दी दूध का सेवन करें, सरकार पे भरोसा ना करें, और जो भी गिलोय और जो चीज़ें आ रही हैं आप इसे सेवन करें, सरकार पे भरोसा ना करें, घर पे रहें। स्थिति बहुत बुरी है। सरकार सिर्फ नाम का काम दिखा रही है, यह दिखा रही है कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वर्चुअल रैली के अलावा इन्हें समय भी मिल पा रहा है क्या? जिला बाई जिला वर्चुअल रैली चल रहा है। आरसीपी सिंह जी व्यस्त है, नीतीश कुमार जी चुनाव में व्यस्त है। वाह जी वाह, जनता रो रहा है, मर मर के जो तड़प तड़प के लोग मरने पे मजबूर हैं और ये चुनाव में व्यस्त हैं। बहुत शर्म की बात है, बहुत दुख की बात है, और हमें बहुत पीड़ा हो रही है इन चीजों से।
मतलब अच्छा, आपको ऐसा लगता है पक्ष हो या विपक्ष दोनों मिलकर राजनीति कर रही है कोरोना को लेकर?
बिल्कुल, विपक्ष का क्या काम होता है सर? मजबूती से आवाज उठाइए। अब विपक्ष क्या कर रहा है? मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन मुझे कहने में शर्म हो रही है कि हम जिसे नेता मानना चाहते थे वो भी नेता के लायक नहीं है। हमने जिसे अपना गार्जियन माना वो भी बिहार को डुबोने में लगे हैं। बहुत दुख हो रहा है सर इन चीज़ों का। आम आदमी तड़प रहा है, पूरी राजनीति हो रही है सर, पूरी राजनीति हो रही है।
सब राजनीति चमकाने में लगे।
लेकिन मैं जो आवाज़ उठाना चाहता हूं, मैं आपके माध्यम से तमाम युवाओं से निवेदन करता हूं कि पटना में इतने बड़े जयप्रभा मेदांता हॉस्पिटल है, उसे क्यों नहीं सरकार ने अधिग्रहण किया? 600 बेड का जो हॉस्पिटल है उसे सरकार ने क्यों नहीं अधिग्रहण किया? सरकार 10 बेड वाले को क्यों अधिग्रहण कर रही है? और वहां जब लोग जा रहे हैं तो वहां पता चला कि यहाँ तो इलाज होगी ही नहीं। आप लोगों को अगर आप व्यवस्था नहीं कर सकते तो बरगलाइए मत आपसे। मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है नीतीश कुमार जी, ये नौटंकी बंद कीजिए, आपकी व्यवस्था बिल्कुल ही लचर है। और जब यही स्थिति रही तो हम युवा निर्णय लेने में विवश हो जाएंगे। बहुत दुख हो रही है सर, बहुत दुख हो रही है।
स्वास्थ्य व्यवस्था पे हमेशा सवाल उठते हैं, इस बार भी जिस तरह की स्थिति है वो साफ सभी के सामने है। क्या लगता है अब सरकार कुछ करेगी भी या लोगों को खुद?
कहाँ कर रही है सर? ये कोरोना की जो स्थिति थी फरवरी से बिहार में आया है, उसी समय से आप क्या कर रहे हैं बताइए? आपकी व्यवस्था क्या है, क्या आप करना चाहते हैं बिहार में, कैसे सुधारिएगा व्यवस्था? सर इसकी एक ही उपाय है कि हर जिला बाई जिला एक हजार, एक हजार जांच रोजाना हो, और जितने भी पटना में जितने भी डीएवी हो, लोयला हो, आचार्य सुदर्शन जी के जो भी जितने भी जो स्कूल हो, जितने भी अच्छे अच्छे होटल्स हैं या जितने भी जयप्रभा जैसे बड़े हॉस्पिटल हैं, उनको सरकार अधिग्रहण करे, कोविड नाइन्टीन के लिए उसे सेंटर बनाए, वहाँ पे आइसोलेशन की व्यवस्था करे, वहाँ उपचार करे और जो जो भी खामियां हैं उसे सुधार करने की कोशिश करे। और जो भी पदाधिकारी पद पे हैं उन्हें इस समय ट्रांसफर तो आप बाद में कर लेंगे सर, जो व्यवस्था जैसे सुधारनी चाहिए आप उसमें अपना दिमाग लगाइए। और कम से कम रोजाना पैंतीस से चालीस हजार सरकार अगर जांच करती है तब स्थिति में सुधार आएगी।
भागवत, एक और सवाल है कि अब लोग इलाज करवाने में भी हॉस्पिटल जाने से डर रहे हैं।
बिहार में तो बिहार के लोग तो बहुत जागरूक हैं, वो खुद से अपनी गाड़ी निकाल करके जा रहे हैं जांच करवाने, फिर भी उनकी जांच नहीं हो पा रही है। कैसे होगी सर? वहाँ के डॉक्टरों से मेरी बात हो रही है, उन्होंने कहा कि यहाँ पे व्यवस्था ही नहीं है। जो वहाँ के आम जो ये डॉक्टर हैं या जूनियर डॉक्टर हैं, ना उन्हें किसी प्रकार की सुविधा उपलब्ध है, ना जांच किट है, ना पीपीई किट है। एक एक किट से चालीस चालीस लोगों की जांच हो रही है, कैसे क्लियर हो पाएगा सर? ना उनकी सुरक्षा की किसी प्रकार की कोई व्यवस्था किए गए हैं। चार सौ छियालीस बेड का एनएमसीएच हॉस्पिटल, उसमें मात्र एक सौ छियासठ बेड पे ऑक्सीजन की व्यवस्था उपलब्ध है। कैसे जांच होगी, कैसे सुविधा में सुधार होगा? ग्यारह हजार करोड़ का जो हमारा एक साल का बजट है, अब इसका पैसा कहाँ जा रहा है? यह आम युवाओं का सवाल होना चाहिए। और इसके लिए अगर अभी कोरोना में अगर सुधार होता है तो हमारा अगला आंदोलन शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर के होगा।
भागवत शर्मा की प्रमुख मांगे जो सरकार से है।
सरकार से मेरी मांगे नहीं है सर, मेरा निवेदन है हाथ जोड़ करके कि बिहार इस समय करा रहा है, आप हमारे गार्जियन हैं, आप खड़े होइए और डेली कम से कम पैंतीस से चालीस हजार जांच कीजिए। तमाम जितने भी डॉक्टर हैं वहाँ पे पीपीई किट और सुरक्षा किट वहाँ व्यवस्था करवाइए। और साथ ही साथ जितने भी बड़े बड़े जो अस्पताल हैं जहाँ पे लोग कोरोना के अलावा जो भी एक्सीडेंटल या जो भी किसी प्रकार की केस हो वो नहीं ले पा रहे हैं, वो हॉस्पिटल वाल उसे लें और उसे उपचार करें उनका। मेरा बस ये निवेदन है।
एक आखिरी सवाल ये है, swarn sena का हर चुनाव में अहम रोल देखने को मिलता है, जिस तरह की स्थिति है इसके बाद भागवत शर्मा क्या कहेंगे?
देखिए सर, चुनाव की बात तो बात ही है, मैं काम छात्र हूँ और मैं मुझे अभी बहुत बिहार की चिंता है और बिहार के लोग जिस तरह से परेशान हैं, चुनाव आते जाते रहेगा सर। जब बिहार के लोग ही नहीं रहेंगे, हमारे भाई बहन नहीं रहेंगे, तो सर क्या चुनाव होगा? राजनीति तो बाद में भी हो जाएगी, लेकिन अभी बिहार को बचाने का समय है, देश को बचाने का समय है। चुनाव की बात बाद में करनी चाहिए, पहले आम आवाम जो आवा, आम आवाम जो कष्ट में है उसे बचाने की कोशिश करनी चाहिए। चुनाव होते रहेगा सर।
सर, सरकार पूरी तरह से फेल है।
सरकार फेल ही नहीं, पूरी तरह से एकदम निकम्मी हो चुकी है, कुछ करना ही नहीं चाहती। ये दुर्भाग्य है सर हमारे लिए।
जैसा कि आपने सुना, भागवत शर्मा ने सरकार को घेरा और उन्होंने कहा है कि सरकार कुछ नहीं, सिर्फ राजनीति कर रही है और उनको आम लोगों की चिंता नहीं बल्कि इलेक्शन की चिंता है और इन्होंने में नहीं है तो वो भी खड़े हों। ऐसे ही तमाम अपडेट्स आपको HS BIHAR देते रहेगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही, नमस्कार।